Hello everyone, मैं विशुजीत सिंग, आप सभी का दीद हम पर स्वागत करता हूँ दोस्तो आज किस वीडियो के अंदर में हम M.A. History, M.H.I. 101 का इनुट 7 पढ़ने जा रहे हैं जिसके अंदर में बात करेंगे Latin America का Latin America का यह Part 2 होने वाला है, Part 1 में पहले ही करवा चुका हूँ जिसके अंदर में हमने पढ़ा था माया सभयता के बारे में इसके अंदर में हमने बात क्या था कि माया सभयता के जो सहर थे, गाउं थे, उनकी विशिस्ता ही किस परकार के थी वो किस परकार से विक्सित हुए, मानव जीवन का आधार किस परकार का था, इसके बारे में हमने बात कहे था आज किस वीडियो के अंदर में हम पार्ट तू के अंदर में कवर करेंगे इंका सब्वेता के बारे में इंका सब्वेता है क्या, इंका सब्वेता का विकास किस परकार से हुआ, मानत जीवन का आधार किस परकार का था, आर्थिक विवस्ता किस परकार की थी इन सभी टॉपिक के बारे में आज किस वीडियो के अंदर में हम कवर करने वाले हैं इंका सब्वेता से लेटेड यहाँ पर जो question बन कर आता है इंका सब्वेता का, दो तरह के बन कर आते हैं एक तो रहता है टिपड़ी पिस 10 नमबर का question के भीए 10 नमबर का question ने टिपड़ी लिखे इंका सब्वेता के बारे में उसमें भी सेम चीजे ही आपको explain करनी होती है चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं डीटेल में समझते हैं इंका सब्वेता का, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ इंका सब्वेता का मुख्यता फैलाव किस परकार का था यहां पर देखने के लिए मिलता है आधुनिक, इकवाडोर के अंदर में, पेरू के अंदर में, बेबिलुनिया के अंदर में, चिली के अंदर में, आर्जंटीना के अंदर में करने काहारण कि रहता है जो यह इलाका सब्सक्राइक करने के उपलब्द नहीं देखो बहुत कम देखे जाती है जो भी छेते उपलब्द थे, वहाँ पर उबडखावड थे, ठीके जिस पर खेती करना सेंभव नहीं था, इसके कान से एडीस के अंदर में कृष्वी उतनी जाता विक्सित नहीं हो सकी, यहां की जो जलवायू थी काफी विश्मुता वाली देखी जाती है, इस शेतर में मौसम भी मतलब कभी खूब ज़्याता सर्दी और कभी खूब गर्मी पड़ती थी, जिसमें मतलब खेती करना पॉसिबल नहीं रह पाता था, एडीस के छेतरों में देखोगे, तो जलवायू दिन में हज़से ज़्यादा गर्म होती थी और राते उतनी ही ज़्यादा ठंडी हो जाती थी, आप राजिस्थान के बातिव करोगे, तो वहाँ पे भी दिन बहुत ज़्यादा गर्म होती हो, रात उतनी ही ज़्यादा ठंडी हो जाती है, तो सेम एडीस के छेतरों में भी देखा जाता था, वहाँ पे जो मोसम के अंदर में भी बिटाएं देखने के मिलती है, इसमें लॉर्मली सर्दी और गर्मी का ही चलता है, कि सर्दी अगर सर्दी पढ़री तो पूरी सर्दी पढ़री गर्मी पढ़री तो पूरी गर्मी पढ़री इस तरीके से देखा जाता था, रात और दिन का अगर तापमान देखोगे तो 25 से 30 जिगरी का अंतर हो जाता था, रात अब दिन के तापमान में अगर दिन में मान लो 25 डिगरी टेंपरेचर है तो रात में almost होगा कि यह नीचे गर जाएगा ठीक है तो बहुत ज़्यादा इस तरह से जब एक जगह पर उपस्ति चारगा नहीं होती जैसे आप बात करोगी भारत के अंदर में क्या होता है कि कई जगह नौर्थ इंडिया के अंदर में जाते हो तो आप खेत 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 पूरा दिखर है आपको ठीक है प्रॉपर संतल भूमी है जहां पर एक जगह पूरा चारगह ही उपलब्द जहां पर घास उपलब्द जहां पर जानवर खा सकते हैं पर जब एडीज की हम बात करते हैं तो वहां पर चारगह की उपलब्दता नहीं तो此य बहुमी जो ती Aber चाई के बेगर वहाँ पे तयार करना मुश्किल था जो टट के आसपास का जो छित्र था वो चलो समतल तो था पर वहाँ पे सिचाई की उपलब्दता नहीं थी जिसके कान से उसको तयार करना खेती योग्ये बनाना वो इंपॉसिबल देखा जाता है यहां के किसानों ने उस शित्र में कम्यों को इस परकार से उप्योग किया कि यहां के लिए फाइदे मन साबित हुई ठीक है लोग उस जलबायू का इस्तमाल अपनी सबजी और मास को सुरक्षित रखने के लिए करते थे लोग अपने खागे प उसको इस परकार कैंप में कर सकते स्केटि लाधिन उसका उठादे जिसमें कोई भी भोजन होता तो रात को क्या करते उसको रख देते त hesitant पड़्ती तो रात में उतना जाता ही घर जाता था डबल घर जाता था तो काई बार इस तरह का लुक्त प्र 술ण सकतके लिए यसने मैं घर मंगर ले चेते लिए तो इस ते तरहीं से शुरूंचित रह जाता था नहीं खाते परदार्त को लंबे समय तक चला पाते थे इस परकिटे के इस परकार को परकार को सुरक्शित रखने की तक्निक का WhatsApp करने के बाद में लोगों ने खागे ऑदार्त मचली आदी को लंबे समय तक उपयोग हित्तू स्वरक्शित रखा जैसे जो भी वो बनाते थे या जो भी उनका भोजन व्यापन का जो आधार था कि इस चीज़ को हमें खाना है वो इस तरीके से करते थे लंबे समय के लिए long time period के लिए उसको रख पाते थे खाते परदात को सुरक्षित तकनीक, यहां के लोगों के जीवन को काफी सुखम और सुखम बना देता है, बहुत जादा इजी बना देता है कि आप इस तरीके से चल सकते हो, अगर यह तकनीक नहीं होती, मालो यह ववस्था नहीं होती, दो स्कीन के लिए में एजिम करते हैं कि रात में उस चीजों को जमान ही सकते थे, दिन में सुखान ही सकते थे, अगर यह ववस्था नहीं होती, इस तरह का मौसम वतावरन नहीं होता, तो उनका जीवन वेबन का अधार क्या रहता, वो उनको जादा जादा सिकार करना पड़ता, क्योंकि वो जो भी सिकार करके लाते हैं, तो वेस्ट होता, ठीक है, लंबे समय तक वो एक जगह पर स्थिर नहीं हो पाते हैं, क्योंकि एक टाइम के पीरेट के बाद, आपका सिकार बहुत जादा वेस्ट होगा, कितने बार चीजों को करोगे, उस तरीके से साबसे आरेंज करोगे, तो यह एक उनके लि सकता हूं कि वस्तू को प्राप्त करते हैं, यहां पर उन्होंने कोई सिकार करने के बाद, जो भी मास था, उसको उन्होंने सुखा दिया, सुखाने के बाद, या फिर जमाने के बाद, उसको एक जगह साथ दूसरी जगह टांसफर किया जाता था, भेजा जाता था, और वह लिए मिलता है उस शेतर का जो टटी ये सूखी भूमी थी खेती करने के लिए ग्लेसियर से सिचाई के लिए नदी में नहरे बनाई गई थी ती कि वहाँ पर आसपास की जो ग्लेसियर थे जो बड़े बड़े थे बर्फों के उनको पिघलने कांसुम से नहर बनाई जाती थी जिसकी बेसिस पे सिचाई कर सके टटी यो बूमी की जो सिचाई कर सके यहां पर इसकी ववस्ता की जाने लगी उस शेतर में सिचाई के बेगार क्रिशी संबभ नहीं था क्योंकि यहां की जलवायू काफी बि युप युज़ा करने के लिए सक्षम हो सकी उन वस्तियों का उन अस्थानों पर भेजना सुम्हों का इक जल्सर से बन फे democrats इस तरह का मोसम नहीं होता इस तरह का इंवार्मिंट नहीं होता तो साइद इस तरह से उनका जीवन आपन भी चलनला मुश्किल होता यहाँ पर एक दूसरा पॉइंट बन कर राता है इंस्सके बारे में करके कि जो लोग थे उनके बारे में आर्थिक जीवन के बारे में बताईए तो मीत मांक एक इंका सबेता में ऐसे लोगों का समू था जो खेती के लिए एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता था जहां पर खेती करना होता था माल लोग एक जगह यहां तुरह रहे पर उनको पता च कुछ इतिहास्काराइक का मालेक होता है कि इनिके सबेदर में बिसा गए जो लोग होते वो निस्थावान होते थे बहुत ज़ादा तरीके से मतलब वो मतलब Believe कर सकते उनके उपर निष्ठा रख सकते हो इस तरह के लोग वहां पर होते थे जिनमें विजी छेत्रों को बसाया जाता था जो बहुत ऐसे छेत्रे जहां पर कोई आना जाना नहीं किसी इनसान का उस जगाप इनको बसाया जाता था ताकि वहां जाकर वो अर्थवर्ता ये मस को आधार दे सेके य flaming करते के हैं जो यह करते बात करोगे मीटमांग की में यहां के जो स्थाने निवाशियों मेंसे यह दिन चलने की दूरी से वो अपना निवास बनाते थे जैसे मीत कांग क्या होते थे जब कभी भी वो किसी जगह पे विस्थापित होते थे एक जगह थे दूसरी जगह गए तो हमेशा वो इस तरह से तैग करते थे कि जैसे यहां पर एपर सने मानने के चलो यहां पर एपर सने इंका वासी यहां प कटम हो गया तो इस जगह पे ही वो अपना डेरा बनाते थे और वहीं पर वह आवास करते थे मतलब वह एक दिन के सफर की दूरी पर रहते थे इस तरीके से नापक कर देते कि हम एक दिन के सफर की दूरी पर हैं आज के समय में क्या होता है कि कोई भी पूछता है कि कितने दू हो तो यह को सफर का है वे जक्रम सब्सक्राइए और है और जलने की भव्य कि को क। दोद theo उस समय मीइटकांग लोग थे जो इंका सबुकरां के निra नाजा पे अंधर हो यहींपर वह आस्रा बनाते ते रू उनका जो जगह बनाने का निवासस्थल बनाने का परकिरिया होता था वो इसी प्रगार चलता था कि एक दिन की दूरी पे हम निवासस्थल बना सकें समय के साथ में अब दूरी विर्दी होती चलियाती है दिरे दिरे जैसे समय बढ़ता हो दूरी जो एक दिन की दूरी हो बढ़ती चली जाती है जब छेत्र में संचार वावस्ता सुरुक्षित एंबहतर एंव सांती और सोधार्द की इस्थिती होती है तो वह मीत कांग के जो होते हैं स्थानिय लोगों से लगबग 60-80 दिन की पैदल यातरा पे इस्थित होते हैं देखो स्टार्टिंग में जब मान लोग किसी चीज़ की प्रॉबलम है किसी चीज़ की दिक्कत है तो नॉर्मली मीत कांग क्या होते थे वह एक दिन की दूरी पे रहते थे पर जैसे जैसे देखा जाता था कि वहाँ पे चीज सब कुछ सही चल रहा है संचार की सथा है वार की सांतीए सोदार्द हैं मतलब हां पर किसी दर का लडाई जगड़ा को ही टेंशन नहीं है तो क्या होता था साट से 80 दिन की दूरी प्र याप को चले साट से 80 दिन चला उन्होंने और उसके बाद जहां पर उनका सांग से पर जब गवी भी गड़ना होता था जनगड़ना होता जहां पर लोगों को गीना जाता था कि इतने लोग इस जगह पे हैं तो जो उनका मूल स्थान होता था उस वहीं से गीना जाता था कि यहां पर मीत कांग रहते थे ठीक है इस तरीके से यह व्यापक चलती थी आगे मैं दालते हैं तो मीत कांग का आम तोर पर कुसल और निस्थावान लोग हुआ करते थे कुशल मतलब क्या वह कुसल कारीगार होते थे उनके पास जो हो स्किल होता था बहुत अच्छा स्केट केंदर के तौर पर विखसी तो आगे चल कर वह सिल्प विशैस्ट के तोर ね बन जाता था सिल्प केंदर के तौर पर विक्सित हो जाता था और वहां से चीज़ें उसको आगे उनको बड़ोतरी मिलती थी क्योंकि देखो आप कहीं पे मान लो आप एक skillful person हो आप कहीं पर जाके विक्सित हो रहे तो वह जगह कहीं न कहीं उसका यह आईंगी मतलब जो भी economy है जो भी source है आप कहीं न कहीं चेतर में आओगे आज बहुत सारे भारति यहा पर ऐटर न करते हैं अपने तरीके से वह जीवन को जीते हैं सिल्प के अंदर बन जाता था, यह जो पूरा जो छेतर है, यह मितकांकों का है, मितकांक यहां पर बसे हो है, तो वो सिल्प कृति छेतर के तौर पर जाना जाता था, जहां पर लोग के अंदर में स्किल होता था, कि वो सिल्प कृतियां बना सकें, सिल्प के कारे कर सकें, तो यह दिखा जाता था यह लोग जीवन के हर छेतर में कुसल होते थे जिन इस्थानों पर यह जाते थे वहां की अर्थवस्ता गती परदान करती थी लोग इनको मित कांको के द्वारा विक्सित कुमार और धातु कर्मियों के अलग-अलग गां होने के पर्मान मिलते हैं तिती काका जील के टट हुआ केना के समीप राज्ये द्वारा संचाली तेक उतपादक केंदर के तौरपे स्थापित किया गया यह जो भी नाम है लुपाका तिती काक और तिती काका हुख हुआ के यह सारे नाम है वहां के जगह के नाम और उनके लोगों के नाम है कि किस तरह से कहां पर किस तरह से विक्सित हुए चीज़े आपना मित मांग को को देखोगे न मित मांग के जो हैं वह किस तरह किसा आप ले सकते हो कई बार भारत के अंदर में कि बंजारे आते हैं जो एक जगा से दूसरी जगा विस्थापित होते रहे मैं बात करूं तो यह एक जहां पर हजारों बूकर और हजारों कुम्हार की काम क्या करते थे मित मांकों को यहां पर चुन ही महिलाओं से अपनी जातीय परिवेश्च में अलग कर दिया जाता था जो भी मित मांक होते थे उनके अपनी जातीय परिवेश्च अलग किया जाता था और उन्हें अपने को अलग किया गया उसको बुनाई में लगाये गया तो नॉर्मली उसका एक राजनेतिक जीवन का विसेस महत्व होता था जिसके विसेस पर यह कार्य दिया जाता था ठीक है इंका काल में में तांकों का उपयोग जो था सेन्य सेवा के लिए भी होता था जैसे कि आप देखों हो रहा है तो पास में रहें और उनको आकर सुरक्षित रख सके तो यह रिजन रहता था जब उन्हें लगता था कि एकदम सब सही चल रहा है तो 60-80 दिन की दूरी पे जाकर बस देते ठीक है तो यहां पर सैन्य सेवा के रूप में भी उनका उपयोग होता था राजे मितमा को का उपयोग कर देते उसका हुदारन यह मिलता है कि कॉलपवागा कॉलपवब्र में दखो तो किले का रक्षा करने के लिए मितमांगों को से गुहार लगाई जाती है सहर का सहर दिया जाता है गुवा पारा गुवा रापा ठीक है यह नाम थोड़े जीव-जीव हैं तो इनको देख लीजेगा यहां पर मतलब मितमांग जो होते थे उनसे मतलब एक तरह सेन्य तोर पर भी उपयोग किया जाता किसी तरह का अगर रक्षा करना है किले की रक्षा करना है कि सेना का सीमा का विस्तार करना है तो उसके लिए भी इनका उपयोग उस तरीके से किया जाता था जहां उनके जाती है समू लोग अनाज उपजाते थे उनके लिए खागे उतलब कराते थे जैसे जो भी अनाज राज्य के विश्टार में मदद तथा उनकी समय समय पर उनकी जनसंक्य में विर्दी हुई मितमांक ने राज्य के विश्टार के सासन की मजगूती परदान करी राज्य सब वसूलने में भी महत्यपून भूमका निवाई ऐसे किसाने जो स्वयम खेती करने करते थे या उपभोग के लिए खेती करते थे उन्हें कर नहीं लिया जाता था जो अपने लिये खेती कर रहे हैं अपने उपभोग के लिए खेती कर रहे हैं गर उनके निभाई जाते थे जो भी परशाष्निंग जिमेंदारीय उतनी ओझ के उसके इंदर में सपोर्ट करते थे पाटिसपेट करते थे मित मांगों को इंका सब्वयता के अंदर já लुगास वे assist करते थे यहां पर नकहों करता है इसने व tu लॉइ judgments बहुत देर के अधार किस परकार का설 Such लिखनी होते हैं और पड़ोगे तो किसी किसे अगर आपको इसका नोट से टो आपको डार पहला है ब्लोगер पे जाना है गोगल टिके डिस्क्यों में लिंक ब्लागर का दिया रहता है तो हुए आप जाइए डिस्क्यों में लिंक पर कलिक किजिये ब्लागर पर और वहां पर यह आपको PDF मिल जाएगा डारेक्ली आप जाकर वहां से नोट डॉड़कर सकते हो किस तरीके से क्या चीलिए थे सासाथ मैं एक request करूँगा दोस्तों कि हम video बहुत मैंने से बनाते हैं आप like, share, subscribe ज़रूर करें subscribe ज़्यादा ज़्यादा करें और the in-up और nav info दोनों को subscribe करें nav info पे आपको college related जितने भी update हैं वो मिलते रहेंगे सारे notification मिलेंगे और the in-up के उपर में जितने भी आपकी new chapters करवा रहा हूँ जो भी आगे में पढ़ाने वाला हूँ उसकी update यहाँ पे आपको time to time मिलता रहेगा तो friends like, share, subscribe ज़रूर करें अगर किसी तरह का doubt, question है किसी तरह का confusion है तो आप comment box के अंदर में अपने question को raise कर सकते हैं वहाँ पर आपका answer दे दूँगा तो video end करते हैं thank you so much bye bye, take care, all the best